जय माता दी फ्रेंड्स, आज हम हनी सकल बुक class-6 की एक Poem डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है The Kite by Harry Behn. ये जो Poem है इसमें जैसे The Kite से ही आप समझ गए होंगे, इसमें Kite के बारे में बताया गया है, Kite कैसे उड़ती है। हम सबको पतंग उड़ानी बहुत पसंद है, क्या आपने भी कभी उड़ाई है? हम Kite फ्लाई करना, डिफरेंट काइट्स जो होती हैं कलर्स की, हमें बहुत अच्छी लगती हैं, सबको अच्छी लगती हैं, पतंग उड़ाना सबको अच्छा लगता है। आपने भी उड़ाई होगी और नहीं उड़ाई है तो कभी एक्सपीरियंस करके देखना, बहुत अच्छा लगता है। तो आज हम इस Poem में पढ़ेंगे Kite किस तरीके से उड़ती है, कैसे होती है, कितनी सुंदर होती है, सारा प्रोसेस देखेंगे हम इसमें। तो शुरू करते हैं हमारा पहला paragraph. How bright on the blue is a kite when it's new, with a dive and a dip it snaps its tail, then soars like a ship with only a sail. अब हम देखते हैं कि इसमें जो पोइट है वो क्या कहना चाहते हैं। The Kite में how bright on the blue, मतलब ब्लू मतलब sky, high how bright on the blue कि जब स्काई में जब उड़ती है Kite तो कितनी ब्राइट लगती है जब वो नई होती है। जब कितना अच्छा मतलब एक्सक्लेमेशन मार्क है यहाँ पे, कितनी अच्छी लाइन लिखी हुई है एक्सक्लेमेशन के साथ में पोइट कह रहे हैं कि कितनी अच्छी लगती है Kite जब आसमान में उड़ती है, जब वो नई होती है। तो with a dive and a dip, dive and a dip मतलब जब वो नीचे जाती है, डाइव मारती है। डाइव एंड डिप का मतलब जैसे हम डाइव मारते हैं पानी में, उस तरीके से हवा में, खुले आसमान में किस तरीके से एक Kite जो है वो डाइव एंड डिप कर रही है। जैसे कि, अ, जो उसकी टेल है वो उसके साथ में डाइव एंड डिप कर रही है। जो Kite होती है वो किस तरीके से, अ, अ, आसमान में ट्रेवल करती है, जैसे कि एक शिप जो होती है वो सेल करती है एक सी के अंदर, तो उसी तरीके से, अ, जैसे कि पानी के अंदर एक शिप होती है वो किस तरीके से डाइव एंड डिप होती है, टाइड्स में किस तरीके से करती है, किस तरीके से मूव करती है, उसी तरीके से जब हम Kite उड़ाते हैं तो Kite भी एयर में उसी तरीके से डाइव एंड डिप करती है जिस तरीके से शिप जो होती है वो सी पे फ्लोट करती है। Okay, with the help of sail. So hope आपको ये पैराग्राफ समझ में आ गया होगा। बहुत ही इजी Poem है और साथ ही साथ में बहुत अच्छे वर्ड्स में बताया हुआ है कि किस तरीके से उड़ती है। अगले हम पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। As over tides of wind it rides, climbs to the crest, crest of a gust and pulls, then seems to rest as wind falls.
अगले पैराग्राफ में पोइट क्या कह रहे हैं, वो भी Kite के बारे में ही है। तो Kite में इसमें क्या बता रहे हैं कि जब एक Kite उड़ती है, as over tides of winds it rides, मतलब जैसे जो शिप होती है वो टाइड्स के ऊपर जो है मूव करती है, उसी तरीके से जब विंड में जब Kite उड़ती है तो Kite एग्जैक्टली, एग्जैक्टली उसी तरीके से फ्लाई करती है आसमान में जिस तरीके से टाइड में जो शिप होती है वो। It move to the crest का मत, क्लाइम्स टू द क्रस्ट का मतलब क्या होता है कि ये जो है वो मतलब moves to the height of mountains, मतलब बहुत ऊंची जाती है। Of a gust and pulls, जैसे ही हवा का झोंका आता है, जैसे ही स्ट्रॉन्ग विंड, गस्ट का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग विंड, जब बहुत तेज हवा बहती है तो वो कितनी हाई जाती है। जब आपने भी पतंग उड़ाई होगी तो आपने ये चीज़ एक्सपीरियंस की होगी, जैसे ही विंड ब्लो करती है वैसे ही जो Kite है वो बहुत ऊंची जाती है। जैसे और उस टाइम पे क्या होता है, जो पतंग उड़ा रहा होता है वो उसकी स्ट्रिंग खींच जो होती है उसको छोड़ता है, मतलब ढील देता है। आपने भी देखा होगा, आपने भी उड़ाई होगी तब ये चीज़ फील की होगी। और जब विंड फॉल्स हो जाती है, then seems to rest as wind falls, मतलब तब Kite रेस्ट करते हुए नजर आती है जब हवा कम हो जाती है या हवा चलना बंद हो जाती है, कि उस टाइम पे ऐसे लगता है कि Kite जो है वो रेस्ट कर रही है। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हो बैकग्राउंड में जो मैंने लगा रखी है कि जैसे ही हवा कम होती है तो वो एक ही जगह पे ऐसे है ना थोड़ी सी मूव करने लग जाती है। और उस टाइम पे हम क्या करते हैं, अपनी थ्रेड जो है वो लपेटना स्टार्ट कर देते हैं जब तक कि सेकंड हवा का झोंका जो है वो नहीं आता और हम वापस से अपनी जो थ्रेड है वो छोड़ेंगे ताकि वो वापस से स्काई में हाई चली जाए। तो जब अगर विंड कम हो जाती है तो हम क्या करते हैं, अपना धागा वापस से लपेटने लग जाते हैं, क्योंकि उस टाइम पे जो Kite है वो और ज़्यादा क्लाइंब नहीं करेगी। ओके, सो ये भी काफ़ी अच्छा पैराग्राफ था। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ हम मूव करते हैं। When strings go slack you wind it back and run until a new breeze blows and its wings fill and up it goes. इसमें क्या बताया है कि जो भी पतंग जब हम उड़ाते हैं तो जो स्ट्रिंग होती है, मतलब जो धागा होता है, मांझा होता है, जिससे भी हम उड़ा रहे होते हैं, जिससे Kite अटैच होता है, तो हम जब विंड फॉल्स होती है, जब लास्ट पैराग्राफ में आपने देखा था कि जब हवा कम हो जाती है तो हम वो जो धागा है वो वापस लपेटने लग जाते हैं जब तक कि नई ब्रीज नहीं आ जाए। एंड रन्स अनटिल, तब तक लपेटते रहते हैं, अ न्यू ब्रीज ब्लोज, मतलब वापस से हवा का झोंका नहीं आ जाता जब तक कि वापस से हवा बहना शुरू नहीं होती है, तब तक हम अपना धागा वापस से लपेटते हैं।
और वापस से and its wings fills and up it goes. और जब वापस से एक न्यू ब्रीज आ जाती है तो वापस से क्या हो जाता है, वापस से हवा चलने लग जाती है, वापस क्या होता है, जो Kite है वो उड़ना स्टार्ट कर देती है और आसमान में हाई चली जाती है, मतलब अगेन वो ऊंचाइयों पे चली जाती है। तो इस तरीके से इसमें भी हमने Kite के बारे में देखा है कि Kite किस तरीके से उड़ती है। जब हवा कम हो जाती है हम अपना धागा लपेटने लग जाते हैं। जब अप, अपन अपन जो देखते हैं कि जब वापस से जब हवा बहने लग जाती है तो वापस स्काई में हाई चली जाती है। नेक्स्ट पैराग्राफ हम देखते हैं, how bright on the blue is a kite when it's new. और वापस से वही लाइन जो स्टार्टिंग के पैराग्राफ में आई थी वही रिपीट हो रही है कि कितना अच्छा लगता है, how bright on the blue, कि कितनी अच्छी लगती है Kite आसमान में जब वो नई होती है। But ragged thing you never will see when it flaps on a string in the top of a tree. लेकिन यहाँ पे जो लास्ट पैराग्राफ में क्या बताया हुआ है, इसमें पोइट ने ये बताया हुआ है कि हमें तब तक तो वो बहुत अच्छी लगती है आसमान में जब तक वो न्यू होती है, लेकिन बिल्कुल बेकार सा कपड़ा हो जाती है हमारे लिए, बिल्कुल भी बेकार सी थिंग हो जाती है। You never will see when it's flap on a string in the top of a tree. कब वो बेकार सी हो जाती है, वो जो ब्यूटीफुल सी है, जब वो उसकी जो स्ट्रिंग होती है वो कहीं पे ट्री में फंस जाती है, किसी तो, ट्री की ब्रांच में फंस जाती है और वो फिर वो वैसी नहीं दिखती है, इतनी ब्राइट एंड ब्यूटीफुल नहीं दिखती है। उसकी बजाय वो एकदम जो बेकार सा कपड़ा होता है, टॉन क्लॉथ होता है, उसकी तरह दिखती है। मतलब वो अपनी ब्यूटी जो है वो लूज कर देती है, उसमें वो वाली ब्यूटी नहीं होती है। आपने देखा है कितनी अच्छी अच्छा लगता है हमें जब नया नई पतंग लेकर आते हैं, फिर हम उसे उड़ाते हैं, लेकिन जब वो ख़राब हो जाती है, वो फट जाती है या किसी पोल में या किसी ट्री में फंस जाती है तो हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और ना ही वो इतनी ब्राइट एंड ब्यूटीफुल रहती है जैसा कि हमने जब स्टार्टिंग में उड़ाना शुरू किया था वैसी नहीं रहती है। तो जैसा कि स्टार्टिंग में था how beauty bright on the blue is a kite when it's new, तो उतनी न्यू नहीं रहती है, फिर वो बिल्कुल बेकार चीज़ हो जाती है, मतलब इतनी अच्छी नहीं लगती है। तो ये हमारी Poem थी Kite पे। होप आपको पसंद आई होगी। If you like it please hit the thumbs up button, please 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 subscribe the channel, put your views and suggestion in comment box. So thank you.